पहली पारी में बढ़त के बावजूद भारत पर हार का खतरा, क्या छत्तीस साल बाद फिर दोहराएगा इतिहास? दोस्तों, भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच दूसरे टेस्ट मैच का पहला दिन तेज गेंदबाजों के नाम रहा। दिन में कुल तेईस विकेट गिरे, इनमें से बाईस विकेट तेज गेंदबाजों ने लिए। भारत की ओर से मोहम्मद सिराज ने छह विकेट लेकर अपनी घातक गेंदबाजी की बदौलत दक्षिण अफ्रीका को पहली पारी में तेईस ओवर में सिर्फ पचपन रन पर समेट दिया। इसी के साथ team india ने इक्यानवे साल के अपने टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में पहली बार विरोधी टीम को सबसे कम स्कोर पर आउट किया है। इससे पहले भारतीय टीम ने दो हज़ार इक्कीस में मुंबई टेस्ट में न्यूजीलैंड को बासठ रन पर समेटा था। वहीं अपनी पहली पारी में team india भी एक सौ तिरपन रन पर सिमट गई, लेकिन भारत ने पहली पारी में अट्ठानवे रन की महत्वपूर्ण बढ़त बना ली थी। एक वक्त पर भारतीय टीम के एक सौ तिरपन पर चार विकेट गिरे हुए थे, लेकिन उसके बाद अफ्रीका गेंदबाजों ने ऐसा पलटवार किया कि दुनिया हैरान रह गई। एक सौ तिरपन के बाद team india एक रन भी नहीं जोड़ पाई और शून्य रन पर ही अगले छह बल्लेबाज आउट हो गए, यानी team india एक सौ तिरपन रनों पर सिमट गई। वहीं सिराज लंच से पहले पांच विकेट लेने वाले दूसरे भारतीय गेंदबाज भी बने। इससे पहले मनिंदर सिंह ने उन्नीस सौ सतासी में पाकिस्तान के खिलाफ बंगलुरु में पांच विकेट लिए थे। लेकिन खास बात यह है कि भारत को इस मैच में सोलह रन से हार का सामना करना पड़ा था। अब भारतीय फैंस और team india को चिंता सता रही है कि कहीं छत्तीस साल बाद फिर से इतिहास दोहरा न जाए और भारत को हार का सामना करना पड़े। इस मैच में पहले दिन का खेल खत्म होने के बाद दक्षिण अफ्रीका का स्कोर बासठ रन पर तीन विकेट है। पहली पारी के आधार पर भारत के पास छत्तीस रन की बढ़त बाकी है। वहीं मैच जीतने के लिए भारतीय टीम को दक्षिण अफ्रीका के बचे हुए सात विकेट जल्द से जल्द लेने होंगे और कम स्कोर पर अफ्रीकी टीम को रोकना होगा। अगर अफ्रीकी टीम भारत को सौ रन का लक्ष्य देने में भी सफल रहती है तो पिच के मिजाज को देखते हुए भारतीय टीम पर हार का खतरा बढ़ जाएगा। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या team india साउथ अफ्रीका को दूसरे टेस्ट मैच में हरा पाएगी? नीचे कमेंट करके अपनी कीमती राय जरूर देना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।